लता मंगेशकर के निधन के बाद लता मंगेशकर से जुड़ी तवाम खबरे से शोशल मीडिया पर सामने आ रही हैं जिसका खुलासा अभी तक भले ही परिवार वालों के तरफ से नहीं हुआ लेकिन यहाँ पर वे खबर काफी तेजी से वाइरल हो रही है दरसल ये खबर है लता मंगेशकर जी की डायरी को लेकर जी हाँ कहा जा रहा है कि लता मंगेशकर जी को डायरी लिखना बहुत पसंद था और ऐसे में लता मंगेशकर अपने हर एक दिन चर्या को डायरी में में मेंचिन करती थी और डायरी में खुद से जुड़ी तमाम बाते लिखती थी उनके जिंदगी में क्या अच्छा हो रहा है क्या बुरा हो रहा है लता मंगेशकर सब कुछ अपनी डायरी में लिखती थी लता मंगेशकर जो अपने दर्द का हाल किसी के सामने बया नहीं करती थी लेकिन अपना दिल खोल कर रख देती थी अपनी डायरी में इस डायरी में लता मंगेशकर ने अपने परिवार, अपनी जिंदकी, अपने करियर, अपने अधूरी प्यार, अपनी बहनों के साथ जुड़े रिष्टियों के बारे में सारी चीजे लिखी हैं ऐसी खबरे शोशल मीडिया पर वारल हो रही है, इस लिपोट में दावा तिया जा रहा है कि लता मंगेशकर किस तरीके से डायरी निखा करती थी और इस डायरी में लता मंगेशकर की ये जायरी उनके नेधन के बाद उनके परिवार वालों के सामने आचुकी है एसी खबर है लेकिन अभी तक परिवार वालों की तरफ से ऐसे कोई ऑफिशल स्टेटमेंट सामने नहीं आई जिसमें इस बास करदावा किया जाए कि लता मंगेशकर की डायरी सामने आई है और इस डायरी में छिपे है कई सारे राज जी हाँ बिल्कुल छीक सुन रहे है तो ये है पुरी खबर लता मंगेशकर जी को लेकर जिसका खलासा हमने कर दिया है आप सब के सामने और साथ ही आपको बताया लता मंगेशकर जी से जुड़ा और उनके डायरी से जुड़ा राज रहां पर भले ही परिवार की तरफ से उनके डायरी को लेकर कोई भी अनाउंस्मेंट नहीं हुई है लेकिन यहाँ पर डायरी को लेकर अशी खबरे वाइरल है लेकिन ये तब तक सावित नहीं होगा सच जब तक परिवार की तरफ से कोई अनाउंस्मेंट नहीं आ जाती कि वाकि उनसे जुड़ी उनके जिड़ झाल झाल